हेलो फ्रेंड्स मेरा नाम योगेश और आप देख रहे हो All Will Solution चैनल आज का हमारा टॉपिक होगा ब्रास टू ब्रास टीग विल्डिंग कैसे करना है जैसे की दोस्तो ब्रास यानि के पितल ये धातू काफी बार जैसे की कोई एंटिक पीसेस, डोर लॉक, ब्रैकेट्स, प्लंबिंग एक्सेसेरीज में ब्रास ज्यादा तर यूज होता है दोस्तो पितल यानि के ब्रास एक ऐसा धातू है जिसमें कभी रस्ट नहीं लगती और इसी कारण के वज़े से पितल काफी ज्यादा टाइम में एंटिक पीसेस, जैसे की ब्रैकेट्स, एक्सेसेरीज में यूज होता है तो दोस्तो सबसे डिफिकल्ट माना जाने वाला ब्रास टू ब्रास में वेल्डिंग कैसे करें ये आज ये वीडियो में हम लोग देखेंगे दोस्तो ब्रास एक ऐसा धातू है जिसमें कॉपर और जींक का मिश्रन होता है और जींक मिश्रन की वज़े से इसमें वेल्डिंग करना डिफिकल्ट होता है दोस्तो जींक का मिल्टिंग पॉइंट कम होने की वज़े से जैसे ये मिल्टिंग टेंपरेचर लिक्विडिस टेंपरेचर में जींक जब जाता है तो इवेपिरेट होके उसमें से जींक निकल के पूरोसिटी आने का चांस रहता है इसलिए हम लोग यहाँ पे एक कॉपर टीन का कॉंबिनेशन वाला वायर लेके टीग वेल्डिंग से ये ब्रास वेल्डिंग सक्सेस करेंगे दोस्तों यहाँ पे आप ब्रास का पार्ट से एक देख रहे हो टीग वेल्डिंग में 140 Amps लेके 16 Voltage के साथ हम लोग सेनोर मेटल का SM41 प्रोड़क के साथ टीग वेल्डिंग करके हम लोग ये जॉइन्ट सक्सेस करेंगे दोस्तों कि जैसे ब्रास के किसी भी छोटे से छोटे पार्ट में आप जब वेल्डिंग करना चाते हो तो उसमें वेल्डिंग करना difficult होता है क्योंकि जींक का मेल्डिंग पॉइंट की जैसे जैसे हमने देखा उसमें वेल्डिंग possible नहीं होती लेकिन copper और zinc के अलावा SM41 जैसे wire को special wire को लेकि आप उसमें वेल्डिंग कर सकते हो दूसरा एक option यह है कि आप brass to brass अगर आपको जोइनिंग करना है तो silver brazing जैसे कि 5% या 7% वाली silver combination से आप उसमें brazing का भी एक option ले सकते हो लेकिन brazing दोस्तों कापी महेंगा होने के कारण tig welding एक भेतर option होता है जो कि tig welding यहाँ पे हम लोग देख रहे है कि SM41 के साथ किस तरह से tig welding करके हम लोग अच्छी तरह से joint बना सकते हो है heavy thickness में हम लोग यह tig welding या mig welding यह wire के साथ welding करके यहाँ पे tig welding के साथ कैसे joint होता है कैसे welding perfect हो रहे है हम लोग यहाँ पे देख सकते है